Question number 37। इस क्वेश्चन में हमें दिया गया है कि ऑक्साइड आयन सीसीपी लैटिस पर है, इसमें present aluminium ion octahedral holes का एम फ्रैक्शन ऑक्यूपाई कर रहे हैं और magnesium ion octa magnesium ion tetrahedral holes का एन फ्रैक्शन ऑक्यूपाई कर रहे हैं। तो क्योंकि ऑक्साइड आयन सीसीपी लैटिस पर हैं तो effective number of oxide ion present होने चाहिए 4। एल्यूमिनियम आयन ऑक्टाहेड्रल वॉइड पर है जिसका एम फ्रैक्शन इन्होंने ऑक्यूपाई किया हुआ है, तो इफेक्टिव एल्यूमिनियम आयन होने चाहिए नंबर में फोर एम। इसी तरह effective number of magnesium ion होने चाहिए नंबर में एट एन। तो अपने पास क्रिस्टल में eight N magnesium, four M aluminium और फोर ऑक्साइड आयन है। अब क्योंकि ओवरऑल क्रिस्टल न्यूट्रल है तो जितना नेगेटिव चार्ज होगा उतना ही पॉजिटिव चार्ज होगा। तो अगर हम चार्ज बैलेंस करें तो टोटल ऑक्सीजन पे मिला के चार्ज होना चाहिए two into four, eight negative charge, तो इतना ही पॉजिटिव चार्ज भी प्रेजेंट होना चाहिए। अब एल्यूमिनियम है फोर एम, एक एल्यूमिनियम पे है थ्री चार्ज, तो टोटल चार्ज हुआ four M into three. Magnesium है एट एन, एक मैग्नीशियम पे है टू चार्ज, तो चार्ज इनका होना चाहिए एट एन इंटू टू। तो नेट चार्ज बैलेंस के कारण हमारी ये इक्वेशन बन रही है। अब अगर इस इक्वेशन को सिंप्लीफाई करें तो पॉसिबल वैल्यूज जो m और n की हैं वो हाफ और वन बाई एट होंगी, इसलिए आंसर इस क्वेश्चन का होना चाहिए पार्ट ए।